ओम श्री गणेशाय नमः। आज हम बात करेंगे सरकारी नौकरी के बारे में। जन्म कुंडली में सरकारी नौकरी कैसे देखें और sarkari Naukri ke liye क्या उपाय करें। तो जो भाई बहन सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो अपनी जन्म पत्रिका में ज़रूर देखें कि आपकी सरकारी नौकरी कैसे लगेगी और कब लगेगी। और जिन भाई बहन की जन्म कुंडली नहीं बनी है और सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ विशेष उपाय ज़रूर करें। इस उपाय को करने से आपकी सौ प्रतिशत sarkari Naukri के योग बनेंगे। तो यहाँ हर धर्म के लिए है। अगर आप कोई से भी धर्म के हो, अगर आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हो तो आप भी विशेष उपाय ज़रूर करें। अगर आप यहाँ उपाय करते हो तो आपकी भी सरकारी नौकरी के प्रबल योग बनेंगे। तो सर्वप्रथम बात करते हैं नौ ग्रह होते हैं जिसमें सरकारी नौकरी के लिए विशेष पांच ग्रह मजबूत होने चाहिए जन्म पत्रिका में। मैंने यहाँ लिखा है नौ ग्रह होते हैं जिसमें कि सूर्य हो गए, चंद्रमा हो गए, मंगल हो गए, देवगुरु बृहस्पति हो गए और शनि हो गए। तो यहाँ ग्रह मजबूत होने चाहिए। अगर इनमें से एक ग्रह भी मजबूत है तो आपकी सरकारी नौकरी के प्रबल योग है। जैसे कि मैंने यहाँ पे जन्म पत्रिका बना रखी है। तो जन्म पत्रिका इस तरह से होते हैं, ये बारह घर होते हैं, यानी कि बारह राशि होती है। तो यहाँ पे ये लगन बोला जाता है, पहला घर हुआ, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। तो अगर यहाँ पे केंद्र हुआ जैसे एक चार सात दस, ठीक है। तो यहाँ सूर्य अगर आपके यहाँ बैठे एक अंक लिखा है, चाहे सूर्य यहाँ पे बैठे एक अंक लिखा है, चाहे सूर्य यहाँ बैठे एक अंक लिखा है, चाहे सूर्य यहाँ पे बैठे है अरे एक अंक लिखा है, तो इन सूर्य की महादशा चल रही हो आप पे या फिर अंतर्दशा चल रही है तो आपकी सरकारी नौकरी के योग प्रबल होंगे, यानी कि सरकारी नौकरी आपकी लगेगी। चंद्रमा मन के कारक है, अगर चंद्रमा उस राशि में बैठे हैं तो मन स्थिर रहेगा आपका, तो आपकी सरकारी नौकरी के प्रबल योग रहेंगे। मंगल ग्रह, तो मंगल अगर आपके इन्हीं केंद्र में कहीं भी बैठे, अगर यहाँ बैठे हैं तो संपूर्ण मांगलिक दोष होता है, फिर भी सरकारी नौकरी के प्रबल योग होते हैं। अगर मंगल आपके यहाँ बैठे हैं, यही अंक है, तो जैसे आर्मी हो गई, पुलिस हो गए, तो आर्मी डिपार्टमेंट में आपकी सरकारी नौकरी लगेगी। तो आपने देखे होंगे बहुत सारे हमारे आर्मी भाई है तो उनका मंगल ग्रह मजबूत है, देवगुरु बृहस्पति केंद्र में बैठे हो, चाहे यहाँ पे बैठे हो, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, तो देवगुरु बृहस्पति इस अंक में बैठे हो, चार अंक लिखा होगा, तो देवगुरु बृहस्पति उच्च राशि में बैठे हैं, तो आप टीचर होंगे, प्रिंसिपल होंगे, जज होंगे या आप वकील साहब होंगे। तो यानी कि आपने, आप पढ़ाई क्षेत्र में आपकी नौकरी लगती है, ऑफिस क्षेत्र में, आप बैंक में भी लग सकते हो। तो आपने क्या करना है, आपकी नौकरी कहाँ लगेगी, पढ़ाई क्षेत्र में। तो आपने यहाँ देखना कि हमारे जन्म पत्रिका में देवगुरु बृहस्पति कहाँ पे बैठे हैं, तो उसी क्षेत्र में आप सरकारी नौकरी की तैयारी करें। शनि बैठे हो इस स्थान में कहीं पर भी, और शनि इस अंक में बैठे हो, सात अंक हुआ, ठीक है, सात अंक, तो यहाँ पे बैठे हो तो शनि भी सरकारी नौकरी के पल भर योग बनाते हैं। तो इनकी महादशा हो या अंतर्दशा हो तो तुरंत आपकी सरकारी नौकरी के योग बन जाते हैं, यानी सरकारी नौकरी लग जाती है। अगर इनमें से कोई भी ग्रह नीच राशि में बैठे हो, जैसे सूर्य, सूर्य अगर यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे अगर नीच राशि में बैठे हो तो आपकी जीवन में कितने भी आप मेहनत कर लो, कहीं ना कहीं आपको असफलता की प्राप्त होती है, आपके सरकारी नौकरी नहीं लगती। अगर सूर्य बैठे हो, साथ में मंगल भी नीच राशि में कहीं पे बैठे हो, और सूर्य नीच राशि होती है सात अंक, इस अंक में सूर्य बैठे हो कहाँ पर भी, तो आपकी सरकारी नौकरी के बहुत कम चांस होते हैं। तो यहाँ तो मैंने ग्रह के हिसाब से बता दिया, सूर्य, चंद्रमा, मंगल, देवगुरु बृहस्पति, शनि। तो आपको समझ में आ गया होगा कि अगर यहाँ जन्म पत्रिका में मजबूत है, कोई सा भी ग्रह, एक ग्रह भी बैठे होंगे तब भी आपकी सरकारी नौकरी के प्रबल योग होंगे। अब यहाँ पे आपने समझना है, मेहनत आपने ज़रूर करना है, मेहनत सबने करना है, तो बिना मेहनत के कुछ नहीं है। साथ में आपने उपाय भी करने हैं। अगर आपकी जन्म पत्रिका में ग्रह कमज़ोर है तो आपने उपाय ज़रूर करने हैं। यहाँ पे लिखा है मैंने, पाठ पूजन जरूर करें, ग्रह का जाप जरूर कराए। अगर आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हो, अगर आपकी, आप अपनी जन्म पत्रिका में देख सकते हो या आप किसी ब्राह्मण देवता को बता सकते हो, अगर ब्राह्मण देवता बोलते हैं कि आपकी पाप ग्रह की महादशा चल रही, पाप ग्रह जैसे कि शनि हो गए, राहु हो गए, केतु हो गए, इनकी महादशा या अंतर्दशा चल रही हो तो आपको बहुत ज़्यादा परेशानी आएगी। तो आप कितने भी मेहनत करते हो कहीं ना कहीं आपको असफलता ही प्राप्त होगी। परंतु अगर एक ग्रह उच के बैठे हैं, जैसे मैंने यहाँ पे अंक लिख दिया, ठीक है, यहाँ ग्रह उच के बैठे हैं तो आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा। तो आप अगर सूर्य यहाँ पे बैठे हो, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर सूर्य इधर ही बैठे हो तभी सरकारी नौकरी के प्रबल योग बनाते हैं। तो आप सूर्य ग्रह का जाप जरूर कराए, सूर्य ग्रह का ग्रह की पूजा करें, सूर्य सूर्य देवता को जल चढ़ाए। अगर चंद्रमा कहीं पे बैठे हो तो सोमवार के दिन भगवान शिव में जल चढ़ाए।
दान करे। मंगल ग्रह बैठे हो तो सीताराम जी का जाप करे, हनुमान चालीसा का पाठ करे। तो आपने क्या करना है, उपाय माता पिताजी की सेवा करनी है, गरीब लोगों की सेवा करनी है, है ना। जिनकी जन्म पत्रिका नहीं है तो आप समझ सकते हो कि माता पिताजी की सेवा करनी है, और जिनकी जन्म पत्रिका है तब भी अपने माता पिताजी की सेवा करनी है, अपने से बड़ों का आदर सम्मान करना है, सबका आदर सम्मान करना है, प्रकृति की सेवा करनी है। प्रकृति में जितने भी जीव है, चींटी से लेके पक्षी से लेके पशु से लेके सबको जल चढ़ाना है। और पेड़ पौधों में अगर आप जल चढ़ाते हो तो आपका भाग्य तुरंत मजबूत होता है, तुरंत आपका भाग्य मजबूत होता है, सरकारी नौकरी के प्रबल योग बनते हैं। साथ में आपने मेहनत भी करनी है। तो अगर आप मेहनत करते हो पचास प्रतिशत और साथ में उपाय भी करते हो तीस प्रतिशत, तो कितना हो गया अस्सी परसेंट, ठीक है। तो अस्सी परसेंट आपका भाग्य मजबूत हो गया। और साथ में जो प्रकृति के है ब्रह्मा जी, हमारे हिंदू धर्म में बताया गया कि ब्रह्मा जी ने प्रकृति की रचना कर रखी है। अब मनुष्य का जो मनुष्य है उनका भाग्य लिखा है, तो ब्रह्मा जी ने कम से कम मेरे हिसाब से साठ प्रतिशत ब्रह्मा जी ने भाग्य लिखा है हमारा, और चालीस प्रतिशत हमारे पास छोड़ रखा है कि हम कर्म करेंगे, अच्छे कर्म करेंगे, मेहनत करेंगे, उपाय करेंगे, सबका आदर सम्मान करेंगे, प्रकृति का आदर सम्मान करेंगे, तो हमारा चालीस प्रतिशत ग्रह मजबूत हो जाते हैं, भाग्य मजबूत हो जाएगा। तो हम अगर चालीस प्रतिशत हमारा भाग्य मजबूत है तो साथ में ब्रह्मा जी ने भी बीस तीस परसेंट चालीस परसेंट हमें दिया होगा, तो हमारा सत्तर अस्सी नब्बे इस तरीके से हमारा भाग्य मजबूत हो जाता है। तो हमारे प्रबल योग बन जाते हैं सरकारी नौकरी के। तो कष्ट भी दूर होते हैं। अगर आप उपाय करते हो सूर्य ग्रह से लेके चंद्रमा ग्रह से लेके मंगल ग्रह से लेके बृहस्पति से लेके शनि से लेके, तो आपका भाग्य मजबूत रहेगा, घर में सुख शांति भी आएगी, धन भी आएगा और सरकारी नौकरी के प्रबल योग रहेंगे। और साथ में ऐसा नहीं कि अगर आपकी एज निकल गई है, अगर कोई ऐसे भी है कि चालीस साल पैंतालीस साल हो गए हैं, तो अगर आप यहाँ उपाय करते हो तो आपकी जो जॉब है या आपकी जो आप मेहनत कर रहे हो, उपाय कर रहे हो, पाठ पूजन कर रहे हो, तो अगर वैसे तो आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा और आपको क्या आपके बच्चों को भी यहाँ उसका लाभ प्राप्त हो जाएगा, उसका फल आपके बच्चों को भी प्राप्त होगा। तो यहाँ उपाय करने से आपकी सरकारी नौकरी के बहुत अच्छे योग बन जाएंगे।